नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। प्रधानमंत्री narendramodi और उनकी सरकार ने 14 से 18 सितंबर के बीच में संसद का विशेष अधिवेशन बुलाया है पाँच दिन के लिए। अब तक जब से ये घोषणा हुई है तब से अटकलें लग रही हैं। इसके साथ साथ एक और घोषणा हुई है कि वन नेशन वन इलेक्शन के लिए कमेटी बना दी गई है पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के अध्यक्षता में। कमेटी के दूसरे सदस्यों के नामों की घोषणा नहीं हुई है। अब सवाल यह है कि इन पाँच दिनों में क्या इससे संबंधित विधेयक आने वाला है? मुझे लगता है कि इसकी संभावना कम है। ये संसद के शीतकालीन सत्र में आ सकता है या केवल जो है इंट्रोड्यूस करके इसको छोड़ा जा सकता है। लेकिन मोदी और शाह के युग में ख़ास तौर से मोदी जिस तरह से प्रधानमंत्री narendramodi काम करते हैं, उसमें उनकी डिक्शनरी में असंभव शब्द नहीं है, कुछ भी संभव है। जिस तरह से इसकी घोषणा हुई है उससे बड़ा स्पष्ट है कि सरकार इस पर बहुत लंबे समय से काम कर रही है। तमाम लॉजिस्टिक्स के सवाल लोग उठा रहे हैं कि पहले से स्टेक होल्डर से कितना डिस्कशन हुआ था, कितनी तैयारी है, चुनाव आयोग की क्या तैयारी है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों की बहुत बड़ी संख्या चाहिए होगी, उसकी क्या तैयारी है, ये तमाम तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। लेकिन हो सकता है कि ये, क्योंकि इसमें और कई मुद्दे उलझे हुए हैं, जैसे मान लीजिए एक देश एक चुनाव के तहत लोकसभा विधानसभा चुनाव साथ साथ हो गए। अब कोई विधानसभा भंग हो जाती है या लोकसभा बीच कार्यकाल में भंग हो जाती है, तब क्या होगा? एक सुझाव लाल कृष्ण आडवाणी के समय दिया गया था, उन्होंने भी इसकी वकालत की थी वन नेशन वन इलेक्शन की। तब उन्होंने एक जर्मनी का शायद उदाहरण दिया था कि दो चीज़ें, कि एक कंपोजिट वोट हो, अगर कोई सरकार अपना बहुमत खो देती है, वो लोकसभा हो या, या विधानसभा हो, तो उसमें सरकार के पक्ष या विरोध की बजाय नेता चुना जाए, सदन अपना नेता चुने। वैसे इसका एक उदाहरण है, आपको याद होगा कल्याण सिंह की सरकार को जब रोमेश भंडारी ने बर्खास्त कर दिया था, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बहुमत साबित करने के लिए ये नहीं कहा कि सरकार बहुमत साबित करे अपना या विश्वास मत ले। उन्होंने कहा कि एक कंपोजिट वोट होगा जिसमें कोई कोई सरकार का दावा नहीं करेगा, सदन नेता चुनेगा, जिसको नेता चुनेगा वो मुख्यमंत्री होगा। एक ये है। दूसरा ये है कि बीच में अगर कोई कोई विधानसभा या फिर लोकसभा वो भंग होती है अपना कार्यकाल पूरा करने से पहले, तो या तो उसको माइनॉरिटी गवर्नमेंट को चलने दिया जाए, ऐसी व्यवस्था हो, या फिर चुनाव अगर हो तो उसी बचे हुए कार्यकाल के लिए हो, जिससे ये साइकिल गड़बड़ ना होने पाए। लेकिन ये इसमें अभी तमाम तरह की पेचीदगियां हैं, इसलिए मुझे कम उम्मीद है ये कि 18 से 22 सितंबर को होने वाले सत्र में इस संबंध में विधेयक आएगा, क्योंकि संविधान संशोधन है, पाँच पाँच संविधान संशोधन है, उनकी तैयारी। लेकिन आपको मालूम है कि अनुच्छेद 370 पर तो सरकार जब लेकर आई थी तो पूरी तैयारी पहले करके आई थी, किसी को हवा नहीं लगी थी। जब सदन में इंट्रोड्यूस किया उससे 10 मिनट पहले पता चला लोगों को कि इस संबंध में विधेयक सदन में पेश हो रहा है। तो ये सरकार कुछ भी कर सकती है, लेकिन सवाल ये है कि संभावना की बात कि क्या-क्या हो सकती है। जो मीडिया में स्पेकुलेशन है, कुछ लोगों का कहना है कि समान नागरिक संहिता पर विधेयक आ सकता है, मुझे नहीं लगता। उसके अलावा कोई कह रहा वक्फ कानून को ख़त्म करने के लिए या प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को ख़त्म करने के लिए, उसके लिए विशेष सत्र बुलाने की संसद की ज़रूरत नहीं है। वो सरकार बिना किसी संसद के सत्र के ही अपने आप कर सकती है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से कर सकती है। उसमें उसमें कोई जो है संसद का विशेष सत्र इसके लिए बुलाया जाए इसकी ज़रूरत नहीं है, यूसीसी को छोड़ के। यूसीसी के लिए भी मुझे नहीं लगता कि सरकार विशेष सत्र बुलाकर उसको पास कराने की कोशिश करेगी। तो फिर सरकार ने सत्र बुलाया क्यों है? ये तो वैसे सरकार को ही मालूम है, सरकार में किसी को नहीं मालूम है। प्रधानमंत्री ऑब्वियस है, बड़ा बड़ा स्वाभाविक है कि उनको पता होगा, और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को मालूम होगा, क्योंकि अगर विधेयक आने हैं, उनके मंत्रालय से संबंधित है, नहीं भी संबंधित है तो भी उन्हें जानकारी निश्चित रूप से होगी। लेकिन और किसी मंत्री को अभी मालूम है, ये दावे के साथ कोई नहीं कह सकता। अगले दो तीन दिनों में कहा जा रहा है कि स्थिति थोड़ी स्पष्ट होगी, तब उसके बाद जो नंबर एक और नंबर दो के बाद के जो लोग हैं उनको जानकारी धीरे-धीरे मिल सकती है। उनमें सबसे पहला नाम हो सकता है पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, और उसके अलावा लोकसभा में डिप्टी लीडर राजनाथ सिंह का। तो किस क्रम में आएगा, कब आएगा, ये पता नहीं, लेकिन एक एक अनुमान जो लगाने की बात है तो अनुमान किस आधार पर लगाया जाए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए सबसे प्राथमिकता वाला विषय क्या है, उन, उन, उनका सबसे प्रिय विषय क्या है, उनकी प्रायोरिटी क्या है, प्राथमिकता क्या है, उनके एजेंडे में सबसे ऊपर कौन सा विषय है। अगर आप गुजरात से शुरू करें तब भी, और 2014 में उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद से देखें तब भी, सरकार की योजनाओं पर गौर करें। प्रधानमंत्री आवास घर की महिला के नाम से होगा, उज्ज्वला गैस योजना में गैस कनेक्शन महिला के नाम से होगा, शौचालय के लिए पैसा महिला के नाम से मिलेगा, एक करोड़ लखपति बहनें बनाने का लक्ष्य अभी घोषित किया गया है। उसके अलावा जो महिलाओं के सेल्फ हेल्प ग्रुप हैं उनको प्रमोट करने के लिए पिछले कुछ सालों में बहुत काम किया गया है। तो आप देखिए कि सरकार की सारी योजनाओं के केंद्र में कौन है? महिला, महिला सशक्तिकरण।
और ये भी आप देखिए कि पिछले नौ साल में जो चुनाव हुए हैं, भारतीय जनता पार्टी को उससे पहले जो वोट मिलते रहे हैं, मैं प्रतिशत की बात कर रहा हूँ, नंबर की बात नहीं कर रहा हूँ, तुलनात्मक रूप से महिलाओं के वोट लगातार ज़्यादा मिल रहे हैं। और इतना ही नहीं, महिलाएँ ज़्यादा बड़ी संख्या में निकलकर वोट दे रही हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामाजिक कार्यक्रमों के ये, या आप कहें कि जो लाभार्थी वर्ग है जिन, जिसका, जिसको क्रिएट किया है उन्होंने, उसमें उसमें केंद्रीय भूमिका में कौन है? महिलाएँ। इसलिए मेरा अनुमान है, मुझे कोई जानकारी नहीं है, मेरा अनुमान है कि इस विशेष सत्र में जो विधेयक जिसके आने की सबसे ज़्यादा संभावना है वो है महिला आरक्षण का विधेयक। महिला आरक्षण का मुद्दा ऐसा है कि लंबे समय से लंबित है। कांग्रेस पार्टी यूपीए के समय में ये राज्यसभा में विधेयक लेकर आई थी, लेकिन समाजवादी पार्टी और राष्ट्रीय जनता दल के विरोध के आगे डर गई और उस, उससे आगे बढ़ नहीं पाई। उस समय भी स्थिति यह, यही थी, आज भी है कि अगर कांग्रेस पार्टी हिम्मत दिखाती, आगे बढ़ती, तो bjp इसका विरोध नहीं कर रही थी, न कर पाती संसद में। इन दो पार्टियों, दो तीन पार्टियों को छोड़कर कोई पार्टी इस विधेयक का विरोध करने की स्थिति में नहीं थी। कांग्रेस चाहती, उसकी इच्छा शक्ति होती तो वो विधेयक पास करा सकती थी, लेकिन नहीं करा पाई। आपको मालूम है कि राज्यसभा में जो भी विधेयक आता है वो कभी मरता नहीं, ख़त्म नहीं होता है, वो हमेशा जीवित रहता है, क्योंकि राज्यसभा कभी ख़त्म नहीं होती है। वो एक ऐसा सदन है जो सतत चलता रहता है। लोकसभा भंग होती है, फिर चुनाव होता है, फिर नई लोकसभा का गठन होता है। राज्यसभा के साथ ऐसा नहीं होता। एक बात। दूसरी बात, आप देखिए, कल रात वाले वीडियो में भी कहा था कि प्रधानमंत्री जो करना होता है उसके संकेत पहले से देते रहते हैं। नया संसद भवन बना तो उसको लेकर जो चर्चा हुई कई बिंदुओं पर, उनमें से एक थी इतनी सीटें क्यों बढ़ाई गई, 1200 कुछ सीटों की व्यवस्था की गई है। लोग जोड़ने लगे कि अगर मान लीजिए परिसीमन 2026 में जो है नए सिरे से परिसीमन होगा, लोकसभा सदस्यों की संख्या बढ़ाई जाएगी, उस, उस समय कितनी सीटें बढ़ सकती हैं, तब भी जो जोड़ आता था लगभग साढ़े नौ सौ एक हज़ार के बीच में आता था। तो ये था कि लगभग साढ़े बारह सौ सीटें, शायद बारह सौ अड़तालीस या इस तरह की संख्या है, इतनी सीटें क्यों? तो इसका मतलब, ये मैं ये भी अनुमान ही लगा रहा हूँ, इसका मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन में कहीं ना कहीं महिला आरक्षण का विधेयक पास कराना था। तो महिला आरक्षण को लेकर दो तरह के प्रस्ताव थे, एक ड्यूअल मेंबरशिप का, यानी दोहरी ए, एक एक लोकसभा क्षेत्र में दो दो प्रतिनिधि हों, एक महिला एक पुरुष, और जो महिला चुनाव क्षेत्र हैं उनका रोटेशन होता रहे। इसका बड़ा विरोध हुआ था कि भाई अगर रोटेशन होता रहेगा तो कोई भी सांसद अपने चुनाव क्षेत्र पर ध्यान ही नहीं देगा। उसको मालूम होगा कि इस बार यहाँ से लड़ रहे हैं, अगली बार यहाँ से लड़ने को मिलेगा ही नहीं, ये सीट आरक्षित हो जाएगी महिलाओं के लिए, तो काम क्यों करें। तो इसलिए ये दूसरा प्रस्ताव ये था कि संख्या बढ़ा दी जाए, तैंतीस फीसदी संख्या। अब सवाल ये है कि तैंतीस फीसदी किससे? जाहिर है कि अगर आज कानून बनेगा तो आज जो सदस्य संख्या है 543 की, 543 का, उसकी एक तिहाई संख्या बढ़ जाएगी। और ये जो विशेष सत्र होने वाला है, जो अभी तक खबर आ रही है उसके मुताबिक ये नए संसद भवन में होने वाला है। तो लोकसभा का 2024 का चुनाव अगर महिला आरक्षण के साथ हो तो इसमें कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए। महिलाएँ जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की समर्थक हैं, जिस तरह से भाजपा की समर्थक बन गई हैं उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद, गुजरात में उनके मुख्यमंत्री बनने के बाद, उसको देखते हुए मुझे लगता है कि अगर कोई केंद्रीय बिंदु हो सकता है इस संसद के विशेष सत्र का, तो वो एक ये हो सकता है। उम्मीद है कि चूँकि पाँच दिन का सत्र है तो इसलिए उम्मीद करनी चाहिए कि शायद एक से ज़्यादा विधेयक आए, लेकिन ये इस मुद्दे पर विधेयक आएगा, इसकी संभावना मुझे सबसे ज़्यादा लगती है। उसकी वजह ये भी है, ये ऐसा विधेयक है, ये ऐसा मुद्दा है जिसका विरोध करने की हिम्मत कांग्रेस पार्टी नहीं कर सकती। कुछ भी कंपल्शन हो, वो खुद सरकार में हो तो उससे भाग सकती है, लेकिन इसका विरोध नहीं कर सकती। और आज की तारीख में जेडीयू और आरजेडी के लिए भी उस तरह से विरोध करना संभव नहीं होगा जैसा पहले था। तो संसद में इस मामले पर, इस मुद्दे पर आम सहमति बनने की सबसे प्रबल संभावना है। तो सरकार को न लोकसभा में कोई दिक्कत होने वाली है, वो तो वैसे भी नहीं है, न ही राज्यसभा में इसको पास कराने में दिक्कत होने वाली है, क्योंकि ये संविधान संशोधन विधेयक होगा, राज्यसभा में भी दो तिहाई बहुमत की ज़रूरत पड़ेगी। तो महिला आरक्षण विधेयक संसद के विशेष सत्र का, आप देखिए उसके जरिए एक मैसेज भी देने की कोशिश है कि महिलाओं को ये अधिकार देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विशेष सत्र बुलाया संसद का। और ये भी ये भी देखिए कि ये संसद के दोनों सदनों की बैठक उस तरह से होगी जैसे सामान्य तौर पर सत्र बुलाए जाने पर होती है। और एक बात और जो जो आगे चलकर खबर बन सकती है, देखिए इस इस सरकार में बहुत छोटी-छोटी जानकारियाँ आती हैं जो आगे चलकर बड़ी खबर में बदलती हैं, और वो ये है कि संसद के इस सत्र के बाद फोटो सेशन होगा दोनों सदनों के सदस्यों का।
लोकसभा के भी और राज्यसभा के भी। ये फोटो सेशन की परंपरा है जब संसद का, खासतौर से लोकसभा की बात कर रहे हैं, लोकसभा का के कार्यकाल का आखिरी सत्र होता है। तो क्या 14 से 18 सितंबर को होने वाला सत्र लोकसभा का, इस सत्रहवीं लोकसभा का आखिरी सत्र होगा? ये एक सवाल उठ रहा है। हालाँकि परंपराओं को बदलने का, नई परंपराएँ शुरू करने का भी रिकॉर्ड है मोदी सरकार का, तो नई परंपरा भी शुरू हो सकती है। लेकिन लेकिन इस इस खबर को, इस छोटी सी जानकारी को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ये जो ममता बनर्जी बोल रही थी, उसके बाद नीतीश कुमार भी बोले कि लोकसभा के चुनाव जल्दी हो सकते हैं, तो इन लो, इन लोगों को इसका डर सता रहा था कि चुनाव जल्दी होगा तो तैयारी का समय कहाँ मिलेगा। विपक्षी गठबंधन का तो हाल ये देखिए कि तीन-तीन बैठकें हो गई, अभी तक लोगो तय नहीं हो पाया है। जो गठबंधन तीन-तीन बैठकें, दो-दो दिन की तीन बैठकें यानी छः दिन की, इतने सारे नेता मिले, लेकिन लेकिन ये तय नहीं कर पाए कि उस गठबंधन का लोगो क्या होगा। तो उनकी चुनाव की तैयारी कैसी होगी, इससे अंदाज़ा लगा लीजिए। मोदी ने ये कदम उठाकर विपक्ष के की सारी योजनाओं, सारी तैयारियों को एकदम से उलट-पुलट कर दिया है। अब उनको समझ में नहीं आ रहा कि शुरू कहाँ से करें। बात हो रही कि सीटों की तालमेल की बात जल्दी होगी, लेकिन कहाँ होगी। उसी बैठक में सीताराम येचुरी ने साफ-साफ कह दिया कि भाई हम तो केरल में कांग्रेस के खिलाफ लड़ेंगे। तो जो रेजोल्यूशन पास हुआ, दो रेजोल्यूशन पास हुए हैं, उनमें से एक रेजोल्यूशन में कहा गया है कि जहाँ तक संभव हो सकेगा हम मिलकर चुनाव लड़ेंगे। यानी इस संभावना को जीवित रखा गया है कि कई जगहों पर संभव है कि मिलकर चुनाव न लड़ें। अब वो ऐसे कितने राज्य हो जाएंगे चुनाव आते आते किसी को पता नहीं। तो जो मतभेद हैं वो कारण बन सकते हैं साथ न लड़ने का। सीटों के तालमेल पर सहमति न होने पर ऐसा हो सकता है। बहुत से कारण हैं, लेकिन एक के बाद एक जो प्रधानमंत्री की ओर से घोषणाएं हो रही हैं, जिस जिस तरह का नैरेटिव सेट किया जा रहा है, अभी तक तो विपक्षी दल कोई नैरेटिव ही नहीं सेट कर पाए हैं। और अगर महिला आरक्षण विधेयक पास हो जाता है, कानून बन जाता है, तो ये अब, अब आजकल कहना बड़ा अजीब सा लगता है ये शब्द इस्तेमाल करना, मास्टर स्ट्रोक, लेकिन सचमुच ये बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक होगा। ये देश की पूरी राजनीति को बदलने वाला कदम होगा, अगर होगा तो। तो इंतज़ार कीजिए, ज़्यादा दिन नहीं है, इसी महीने होना है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।